नमस्कार सर, नमस्ते, सर आप अमना पर्चे दे, मेरा नाम सुधानजु शर्मा है और मैं जैवेख खेती पिछले तेड़ साल से कर रहा हूं धनोरा हदेली विदीशा में और हमने धान लगाई हुई है और हम गेहू लगाते हैं शर्वती गेहू लगाया था पिछले सल और म में धान लगाते हैं उसमें आप क्या चीज़ यूज़ करते हैं हम शुरुआत से सीट्रीटमेंट में सीट्रीच यूज़ करते हैं उसके बाद नासा एंपीके नैनोफास दानेदार जो रहता है वो इस्तमाल करते हैं जी प्रेव अगरा में बीबी गोल्ट टैक्यर टैग जी शुरुबात की थी उनीकी गाइडेंस में किया था इस साल भी हमने किया हमारे बहुत अच्छे हैं जी धान बहुत अच्छी होती है विशका बहुत अच्छा होता है तो अभी आप दिखा सकते हैं अब देखिये यह लगा हुआ है जो पैटने को तयार है हमारे पूरा पूसा बास्मती है जी विश्ने साल से बहतर है बहतर निकल के आई है किसी प्रकार का कोई रोग हमको नहीं मिला ना पिश्री बार मिला का जो बहुत अच्छी बात है जिससे दुखसान हमारा बिलकुल नहीं होता है तो जैसे ट्रॉपिकल के अलावा भी और भी कोई कि संपूर समाधान आपको ट्रॉपिकल की तरफ से उपलब है संपूर्ण तो हमें मिली जाता है ट्रॉपिकल की तरफ से बट हम लोग चुकि बाकी अपनी फस्टों में भी नैच्रली जैवंबरेत का इस्तमाल करते हैं या वर्मी कंपोस डालते रहते हैं के लिए एक अच होग जीदे कंपोस पर जेब होते हैं पर मिला स्पोर्ट मिलता है को अच्छान्त है कंपनी के बारे में कुछ को बहुत ही अच्छा है क्योंकि हमको सीखने को ही मिलता है और ईक क्वालिटी प्रोड़क्टी मिलते हैं तो इससे जादा और क्या चाहिए है सार खेती करने से पहले अप के पर हम दिली में जॉब करते थे मैं और मेरी वाइप दोनों यॉब करते थे पहले मैंने जॉप छोड़ा, फेर मेरी वाइक में जॉप छोड़ा, अब हम दोग खेती करते हैं, और इसी का प्रोडक्शन देखें, हम रिटेलिंग भी करते हैं, पूरा और अगानिक रहता हैं, इसाब कुछ ठीक है, धर्निवास, थैंक्य।